नमस्कार साथियों, मैं अभिनय दीक्षित आप सभी का Agriculture & GK के इस ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों से बात करने वाला हूं Odisha Public Service Commission Assistant Soil Conservation Officer exam के ऑफिशियल exam pattern syllabus के बारे में। इसके अलावा इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है जानेंगे इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। इसके अलावा इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन आप कैसे कर सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो जानेंगे इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और जानते हैं आपका OPSC ASCO exam के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे आपका अपने इस Agriculture & GK app के बारे में। अगर अभी तक आपने इस ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है तो इसे इंस्टॉल कर लें, क्योंकि हमारे ऐप पर आपको उड़ीसा में होने वाले सभी एग्रीकल्चरल एग्जाम्स के कोर्सेज मिल जाते हैं अफोर्डेबल प्राइस पे। जो भी कोर्स हमारे प्लेटफॉर्म के द्वारा लॉन्च किया जाता है उस कोर्स को लॉन्च करने से पहले उसके सिलेबस की फोटोकॉपी हम करा के रख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका Assistant Soil Conservation Officer exam की सिलेबस की फोटोकॉपी है। तो जो भी सिलेबस आपका रहता है उस सिलेबस की हम फोटोकॉपी कराते हैं और आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको डेडिकेटेड कोचिंग प्रोवाइड करते हैं। तो जितने भी आपके उड़ीसा में होने वाले एग्रीकल्चर के एग्जाम्स होते हैं सभी के लिए आपको अफोर्डेबल प्राइस पे क्वालिटी कंटेंट के साथ कोर्सेज, मॉक टेस्ट वगैरह हमारे ऐप पर मिल जाएंगे, जा करके आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारा आपको फ्री नोट्स मिल जाएगा, उसको भी चेक कर सकते हैं आप। इसके अलावा एग्रीकल्चर जॉब की अपडेट के लिए और एग्रीकल्चर एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए स्टार्ट करते हैं और आपका बात कर लेते हैं कि इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहती है। तो जो आपका OPSC ASCO का एग्जाम होता है, Assistant Soil Conservation Officer का एग्जाम होता है, इसमें आपका जो सिलेक्शन होता है इसमें पहला आपका राइटन एग्जामिनेशन होता है, यानी कि आपके दो पेपर होंगे, फिर आपका यहाँ पे इंटरव्यू होगा, इसके बेसिस पे यहाँ पे आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। अगर बात की जाए एग्जाम की तो जो आपके दो पेपर होंगे उन दोनों पेपर को क्वालिफाई करने के बाद आपकी बनेगी मेरिट, और मेरिट बनने के बाद आपका जो है इंटरव्यू राउंड के लिए आपका जो है यहाँ पे आप क्वालिफाई होंगे। तो पहले आप दो पेपर देंगे, फिर आपकी बनेगी मेरिट और फिर आपका इंटरव्यू होगा और लास्ट में आपका सिलेक्शन यहाँ पे होगा। अगर बात की जाए एग्जाम की तो जो आपका एग्जाम है OPSC ASCO का, इसमें आपके दो पेपर रहेंगे, एक पेपर का सौ क्वेश्चन आएगा, एक पेपर में आपका सौ क्वेश्चन आएगा। दो पेपर होंगे, सौ सौ नंबर के रहेंगे, सौ सौ क्वेश्चन रहेंगे, कुल आपके दो सौ नंबर के पेपर होंगे और आपका पच्चीस नंबर का यहाँ पे इंटरव्यू रहता है। अगर बात की जाए कि आपका ये एग्जाम कहाँ कहाँ पे होंगे तो जो आपका कटक है, भुवनेश्वर है, बालासोर है, संभलपुर है और बेरहमपुर, तो यहाँ पे आपका जो है इंटरव्यू रहेगा, इसके सॉरी यहाँ पे आपका एग्ज़ाम होगा। इसके अलावा जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं, जब वो मार्क्स आप ले आएंगे तभी आप इंटरव्यू फेज के लिए क्वालिफाई माने जाएंगे। तो ये आपका सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन हो गई। इसके बाद हम बात करेंगे कि इसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहता है। एग्ज़ाम पैटर्न की अगर बात की जाए तो जो आपका असिस्टेंट सॉइल कंजर्वेशन ऑफिसर का एग्ज़ाम होगा, इसमें आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। दो पेपर आपके होंगे, पेपर वन और पेपर टू। टोटल मार्क्स की अगर बात की जाए तो ईच पेपर का आपका जो है सौ मार्क्स रहेगा। कुल आपका यहाँ पे दो सौ मार्क्स रहे, रहेगा दोनों पेपर का। ऑब्जेक्टिव पेपर आता है, नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ पे आपके सौ रहते हैं। एक क्वेश्चन का आपको एक नंबर मिलता है और आपका जो है आपको ये एग्जाम एक पेपर करने के लिए आपको 90 मिनट्स मिलते हैं, यानी कि आपको जो है डेढ़ घंटे का समय मिलता है, 90 मिनट्स मिलते हैं आपको एक पेपर करने के लिए। यहाँ पे यही चीज़ें लिखी हुई हैं, इनको आप देख सकते हैं। 100 क्वेश्चन रहेंगे, 100 नंबर के रहेंगे और 90 मिनट्स में आपको करना रहेगा। पेपर टू में आपका 100 क्वेश्चन 100 नंबर का और करना रहेगा आपको 90 मिनट्स में। दो पेपर रहेंगे। इसके अलावा एग्जाम में निगेटिव मार्किंग भी होती है वन फोर्थ की, यानी कि आपका zero point two five marks कटेगा रॉन्ग करने पे। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। आपको क्वेश्चन जो आते हैं वही अटेम्प्ट करने हैं, जो आपको जिनमें आपको डाउट है उन क्वेश्चन को आपको स्किप कर देना है, क्योंकि अगर आप रॉन्ग क्वेश्चन कराओगे तो रॉन्ग क्वेश्चन से आपका 0.25 मार्क्स कट जाएगा, आपकी मेरिट लो हो जाएगी। इसलिए आपको रॉन्ग क्वेश्चन को टच नहीं करना है। जिन क्वेश्चन पे आपको डाउट है उन क्वेश्चन को आपको टच नहीं करना है। चलिए अब बात कर लेते हैं सिलेबस के बारे में। तो सिलेबस में देखिए, बेसिकली इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों से टोटल तीन सब्जेक्ट का सिलेबस डिस्कस करूंगा। जो कैंडिडेट आपका बीएससी Agriculture वाले हैं इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, जो कैंडिडेट आपका बीएससी हॉर्टिकल्चर वाले हैं इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, और जो कैंडिडेट आपका बीई या बीटेक किए हुए हैं Agriculture इंजीनियरिंग से, वो इसके लिए एलिजिबल हैं। तो टोटल जो है तीन सब्जेक्ट की कोचिंग हम प्रोवाइड कर रहे हैं, Agriculture इंजीनियरिंग के लिए, हॉर्टिकल्चर के लिए और आपका Agriculture के लिए। तो जो हमारा कोर्स रहेगा इनमें आपका ये तीनों जो सब्जेक्ट हैं इनका कंप्लीट सिलेबस कवर किया जाएगा। अभी कोर्स के बारे में आपको आगे बताऊंगा, पहले बात कर लेता हूं सिलेबस के बारे में। सिलेबस में बेसिकली आपका इन्हीं तीन सब्जेक्ट का डिस्कस करूंगा। जो फॉरेस्ट्री वाला है उसके लिए हम कोचिंग प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं तो उसको डिस्कस नहीं करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं OPSC ASCO का जो सिलेबस Agriculture वाले छात्रों के लिए है, जो आपका बीएससी Agriculture किए हुए हैं उनके लिए सिलेबस है, उसके बारे में पहले देख लेते हैं। तो आपका जो पेपर वन रहेगा इसमें आपका क्या क्या रहेगा।
पहला आपका है जनरल Agriculture, इसमें आपको इंपॉर्टेंस ट्रेंड इन Agriculture, इसके अलावा एलाइड सेक्टर में जो ट्रेंड हैं, प्रेजेंट डे प्रॉब्लम्स जो हैं Agriculture की और उनका सोल्यूशन क्या हो सकता है, साथ साथ में जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं इंडियन गवर्नमेंट की और उड़ीसा गवर्नमेंट की जो स्कीम वगैरह है वो आपको पढ़नी रहेंगी। नेक्स्ट आपका आता है यूनिट सेकेंड, यहाँ पे आपको पढ़ना रहेगा basically natural resources, land, water, forest, ये पढ़ना रहेगा आपको। नेक्स्ट है energy, their use, exploitation, conservation, equitable use of resources for sustainable lifestyle, plant ecosystem, biodiversity and its conservation, environmental pollution, natural disaster, natural disaster एवं मैनेजमेंट। नेक्स्ट आपका है organic farming and sustainable agriculture. Next आपका यहाँ पे आ जाता है कंजर्वेशन Agriculture. नेक्स्ट आपका है agricultural waste management, climate change and agriculture. तो ये आपको यूनिट टू में बेसिकली पढ़ना रहेगा पेपर वन के। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे आपका आ जाता है यूनिट थर्ड। थर्ड में बेसिकली आपका जो सॉइल साइंस का पोर्शन है उस पर फोकस किया गया है यहाँ पे। इसमें आपको soil forming process, soil physical properties, text, यहाँ पे आपका टेक्सचर रहेगा, टेक्सचर हो गया, स्ट्रक्चर हो गया, डेंसिटी हो गया, पोरोसिटी हो गया, soil water retention, movement and availability, soil reaction, pH, soil acidity, alkalinity, soil organic matter, influence on soil properties, soil fertility, soil microorganism, micro and microorganism, their beneficial and harmful effect, soil pollution, behavior of pesticide and inorganic contaminants, prevention and mitigation, soil quality and health. तो ये आपको यूनिट थर्ड में सॉइल साइंस वाले पोर्शन से पढ़ना रहेगा। फिर आपका आ जाता है यूनिट फोर। यहाँ पे बेसिकली आपको जो है weather and crop growth, tillage and tilth, basically आपको जो है प्रिंसिपल ऑफ एग्रोनॉमी वाला सिलेबस यहाँ पे कवर अप करना है। तो इसमें आपका आ जाता है modern concept of tillage, seed and sowing, cropping system and integrated farming system, crop nutritions, इसके अलावा आपका essential nutrients, their function, deficiency symptom in plants, nutrient sources, organic manure, fertilizer, biofertilizer, integrated nutrient management, water and weed management in field crop, horticultural and plantation crop. Next आपका है plant protection, harvesting, storage, value addition. ये आपको इस यूनिट में पढ़ना रहेगा बेसिकली। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, आगे जो आपकी यूनिट है यूनिट फाइव, फाइव में आपको पढ़ना रहेगा बेसिकली जो है economic importance, production and Protection technology of important field crop. Field crop में बेसिकली आपको जो है राइस के बारे में, इनकी जो कंप्लीट कल्टीवेशन है वो पढ़नी रहेगी। नेक्स्ट आपका मेज है, फिंगर मिलेट है, पल्सेस क्रॉप पढ़नी रहेंगी, ऑयल सीड क्रॉप पढ़नी रहेंगी, कॉटन, शुगर केन, पोटैटो। इसके अलावा आपका जो है फ्रूट और प्लांटेशन क्रॉप की अगर बात की जाए तो आपको mango, banana, citrus, guava, litchi, papaya, pineapple, pomegranate, jackfruit, coconut, areca nut, cashew nut, tea, coffee, rubber, ये क्रॉप पढ़नी रहेंगी। नेक्स्ट आपका जाता है nursery techniques and their management, nutrition garden. तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे पढ़नी रहेंगी इस वाले पोर्शन में। तो ये आपका कंप्लीट पेपर वन का सिलेबस हो जाता है पूरा। फिर आपका आता है पेपर टू। पेपर टू जो रहेगा Agriculture का, उसमें क्या क्या पढ़ना है उसको देख लेता हूँ एक बार। तो यहाँ पे आपको बेसिकली पढ़ना रहेगा agro forestry objective and potential, agro forestry system, sub system and practices, planning for agro forestry constraints, diagnosis and design methodology, selection of tree crop species for agroforestry, agroforestry for food, feed, fuel and nutritional security, soil improvement, carbon sequestration, microclimate amelioration, industrial requirements. ये चीज़ें आपको पढ़नी रहेंगी इस वाले यूनिट में। बेसिकली ये आपका जो पोर्शन है इसमें आपका एग्रो फॉरेस्ट्री, फॉरेस्ट्री के टॉपिक्स इंक्लूड किए गए हैं। नेक्स्ट आपका आ जाता है यहाँ पे यूनिट सेकेंड। इसमें आपको रेनफेड Agriculture हो गया, इसकी जो प्रॉब्लम्स होती हैं, प्रॉस्पेक्ट्स क्या हैं, रेनफॉल एनालिसिस, ड्रॉट क्लासिफिकेशन, जो आपका काज होता है जिस वजह से आपके ड्रॉट होते हैं उनके बारे में पढ़ना रहेगा, ड्रॉट का इम्पैक्ट क्या होता है, ड्रॉट मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं आप, इसकी स्ट्रेटजीज क्या हैं, crop and cropping system, soil moisture, rain water conservation, इसके अलावा आपका इन सीटू और एक्स सीटू कंजर्वेशन आपका जो होता है। नेक्स्ट आपका है water harvesting and recycling, contingent crop planning under aberrant weather condition, dry land horticulture, watershed planning based on land capability classes, hydraulic data. Next आपका है watershed declaration and prioritization, water budgeting in a watershed, integrated watershed management. Next आपका यहाँ पे आ जाता है ऑब्जेक्टिव कंपोनेंट। नेक्स्ट आपका है arable land agriculture and horticulture, non arable land, forestry, fisheries, animal husbandry, watershed programme execution, follow up practices, maintenance, monitoring and evaluation, participatory watershed management, role of watershed association, user group and self help group and formulation of watershed proposal for watershed management programme includes cost benefit analysis. तो ये आपका यूनिट थर्ड में आपको बेसिकली पढ़ना रहेगा। इस सिलेबस की जो पीडीएफ कॉपी है वो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, साथ साथ में Agriculture & GK ऐप पर भी आपको इसकी पीडीएफ कॉपी प्रोवाइड कर दी जाएगी।
सिलेबस वाले सेक्शन में जाकर के इसका पीडीएफ आप कर सकते हैं डाउनलोड, वहां आपको ये प्रोवाइड कर दिया जाएगा। नेक्स्ट आपका आता है यूनिट थर्ड। इसमें आपको basically soil and water conservation के बारे में, इसके इश्यूज क्या हैं, इंपैक्ट्स क्या थे, काजेस और agents of soil erosion, water erosion, hydraulic cycle, precipitation and its form, runoff estimation, form of water erosion, gully classification and control measures, principle of erosion control, introduction to contouring, strip cropping, contour bund, graded bunds, bench terracing, grassed waterways and their design, water harvesting principle, importance and technique, runoff harvesting, short term and long term technique, water harvesting structure, farm pond, percolation, pond dug out, embankment, reservoir type, tank and subsurface dikes, wind erosion mechanics and of wind erosion. Next आपका है type of soil movement, principle of wind erosion control and its control measures. Basically यहाँ पे आपको सॉइल कंजर्वेशन वाला जो पोर्शन है उसको कवर अप करना रहेगा। नेक्स्ट आपका क्या आ जाता है इसके बाद यूनिट फोर। फोर में बेसिकली आपको जो है वाटर सेट के बारे में पढ़ना रहेगा, इसके कॉजेस क्या होते हैं, सॉरी जो आपका वेस्ट लैंड होता है वेस्ट लैंड के बारे में पढ़ना रहेगा, वेस्ट लैंड के कॉजेस क्या होते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ पे इसका है, sustainable wasteland development, government policies, participatory approach, afforestation, shifting cultivation, optimal land use option, reclamation of saline, sodic, acidic, waterlogged, eroded, compacted, flooded, polluted soil, mine spoils, deforestation impact and causes, prevention and control measure, bioremediation of soil by use of multiple tree species. तो ये आपको यहाँ पे पढ़ना रहेगा इस वाले यूनिट में। फिर आपका नेक्स्ट आ जाता है यूनिट फाइव। यहाँ पे बेसिकली आपको प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन पढ़नी रहेगी, importance and scope, controlled condition, method and techniques, canopy management, irrigation and fertigation. Next आपका है यहाँ पे liquid fertilizers and their solubility and compatibility, insect pest and disease management, production of quality planting material, cultivation of high value crops, off season production of greenhouses, component of precision farming, remote sensing, geographical information system, differential geo positioning system जिसको आपका डी जी पी एस कहते हैं, वेरिएबल रेट एप्लीकेटर जिसको वी आर वी आर ए कहते हैं, application of precision farming in agriculture, यहाँ पे आपका फार्मिंग रहेगा, फार्मिंग यहाँ पे रहेगा आपका। नेक्स्ट आपका है remote sensing and G I S diagnosis and management of problem soil, land capability and land suitability classification. तो ये आपको यहाँ पे बेसिकली इस वाले पोर्शन में पढ़ना रहेगा। इसके बाद आगे बढ़ने से पहले मैं आपको अपने इस कोर्स के बारे में इन्फॉर्म करना चाहूँगा। यहाँ पे आपका जो है जो एग्रीकल्चर वाला जो सिलेबस है वो हो जाता है कंप्लीट, यानी कि आपको एग्रीकल्चर का पेपर वन और पेपर टू देने के लिए यहाँ तक का जो सिलेबस मैंने अभी डिस्कस किया है ये आपको पढ़ना रहेगा। इसके बाद जो हमारा ये कोर्स है, इस कोर्स की अगर बात की जाए तो मैं आपको एक बार फिर से इस सिलेबस को दिखाना चाहूँगा। ये सिलेबस की फोटोकॉपी है, इसको आप देख सकते हैं। इसमें हम हमने जो है कंप्लीट सिलेबस ये फोटोकॉपी करा रखा है आपका OPSC ASCO exam के लिए। तो Agriculture & GK ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपका उड़ीसा में होने वाले एग्रीकल्चर एग्जाम के लिए क्वालिटी कंटेंट के साथ अफोर्डेबल प्राइस पे exam oriented dedicated coaching provide करता है। हमारे प्लेटफॉर्म पे जो प्रीवियस वैकेंसीज आपकी आई हुई थी, चाहे वो आपका OPSC AAO की वैकेंसी हो, OPSC AHO की वैकेंसी हो या आपका OPSC Agriculture इंजीनियर्स की वैकेंसी हो, सभी वैकेंसीज के लिए क्वालिटी कंटेंट हम प्रोवाइड करते आए हुए हैं और आगे भी आपको क्वालिटी कंटेंट ही प्रोवाइड करेंगे। आपका विश्वास जो बना हुआ है उसको हम हमेशा बरकरार रखेंगे। अगर बात की जाए इस कोर्स के बारे में तो ये हमारा कंप्लीट श्योर सक्सेस बैच है। इसमें आपको एग्रीकल्चर का जो सिलेबस है, जो सिलेबस आपका हॉर्टिकल्चर का है और जो सिलेबस आपका एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का है, एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग, इन तीनों सिलेबस का वीडियो क्लास मिलेगा आपको। यहाँ पे पीडीएफ मिलेंगे आपको, ट्वेंटी प्लस आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे, तीनों के अलग अलग मिलेंगे मॉक टेस्ट यहाँ पे आपको। इसके अलावा इंटरव्यू गाइडेंस आपको मिलेगा, लाइव क्लास भी होंगी और रिकॉर्डेड क्लास भी यहाँ पर अवेलेबल रहेंगी। इसके अलावा आपके डाउट्स वगैरह भी सॉल्व किए जाएंगे। ओनली फोर थाउजेंड रुपीज़ की कॉस्ट पे आप ये complete sure success batch join कर सकते हैं। अगर आपको ये बैच ज्वाइन करना है तो आप Agriculture & GK ऐप को इंस्टॉल करिएगा या हमारी वेबसाइट agriculturegk.in पर जाकर के इसको आप ले सकते हैं। लिंक आपको मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी है, उसको आप चेक कर सकते हो। अगर बात की जाए कि आप Agriculture & GK प्लेटफॉर्म से ही कोचिंग क्यों लें, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा 2022-23 का रिजल्ट है। उड़ीसा पीसीएस में जो आपका डबल एओ की वैकेंसी आई हुई थी उसका रिजल्ट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल हमारे प्लेटफॉर्म से 27 सिलेक्शन हुए थे उड़ीसा पीसीएस में असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर की पोस्ट पे। तो ये वो बच्चे हैं जिन्होंने कंप्लीट कोर्स लिया था और डेडिकेटेड एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट के साथ अच्छे से तैयारी करी थी और आज ये असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर की पोस्ट पर उड़ीसा गवर्नमेंट में वर्क कर रहे हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आप इनकी तरह।
Assistant soil conservation officer की पोस्ट पे आपकी जॉब लगे तो हमारे श्योर सक्सेस बैच को ज्वाइन करिए, जिससे आपकी कंप्लीट तैयारी हो सके और आप भी एग्जाम क्रैक कर पाएँ। मैं आपकी फ़ोटो यहाँ पे लगा सकूँ और आपके फ़ोटो को भी मैं यहाँ पे दिखा सकूँ, क्योंकि सिलेक्शन उन्हीं का होता है जो आपका एग्ज़ाम ओरिएंटेड कंटेंट के कंटेंट के साथ क्वालिटी एजुकेशन को पढ़ता है। हमारे प्लेटफॉर्म पे आपको जो चीज़ें एग्ज़ाम में पूछी जाती हैं उसी लेवल का पढ़ाया जाएगा, कुछ भी एक्स्ट्रा आपको नहीं मिलेगा। जो सिलेबस रहेगा सिलेबस को फॉलो करते हुए, ये सिलेबस की फोटोकॉपी है, इसे हम फॉलो करते हुए कंप्लीट जो सिलेबस रहेगा उसको कवर अप करेंगे और आपको एज पर सिलेबस पढ़ाएंगे। इसके अलावा अगर हम अपने 2024 के रिजल्ट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी आपका 15 दिन पहले रिजल्ट आया हुआ है त्रिपुरा पीसीएस Agriculture ऑफिसर का। तो त्रिपुरा पीसीएस में आप देख सकते हैं टोटल हमारे प्लेटफॉर्म से 11 सिलेक्शन हुए हैं। 11 सिलेक्शन हमारे प्लेटफॉर्म से त्रिपुरा पीसीएस में हुए हैं। इन फोटोज को यहाँ पे आप देख सकते हैं। मैंने इनकी सक्सेस स्टोरी की वीडियो भी अपलोड करी है, उनको जाकर के आप चेक कर सकते हैं। तो स्टेट पीसीएस के लिए all over India agriculture GK platform best coaching provide करता आया है, सबसे ज़्यादा सिलेक्शन कराता आया है। तो इस बार भी आपके अस्को के एग्जाम में हमारा प्लेटफॉर्म आपको क्वालिटी एजुकेशन देने के लिए प्रतिबद्ध है, आपको क्वालिटी एजुकेशन देगा और आपको भी सिलेक्शन कराने में आपकी कंप्लीट हेल्प करेगा। जैसे इन बच्चों का सिलेक्शन हुआ है वैसे सिलेक्शन आपका भी होगा। हमारा प्लेटफॉर्म आपको paper one, paper two, interview complete तैयारी कराएगा OPSC assistant soil conservation officer exam के लिए। तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहां से आप हमारे कंप्लीट कोर्स को बाई कर सकते हैं। अगर आप केवल मॉक टेस्ट बाई करना चाहते हैं तो मॉक टेस्ट भी जा करके आप बाई कर सकते हैं। आपको Agriculture GK ऐप पर मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, जो आपको सही लगे उसको आप इनरोल कर सकते हैं। जो बच्चे मॉक टेस्ट बाई करेंगे उनको भी interview guidance free of cost provide कर दिया जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं हॉर्टिकल्चर वाले पेपर्स के सिलेबस के बारे में। तो जो बच्चे बीएससी हॉर्टिकल्चर वाले किए हैं वो बच्चे भी यहाँ पे फॉर्म फिल कर सकते हैं। और जो सिलेबस हॉर्टिकल्चर का है पेपर वन का, उसको देख लेता हूँ पहले। पहले इसमें आता है पेपर वन यूनिट वन। जो आपका बीएससी हॉर्टिकल्चर वाले हैं उनको ये सिलेबस पढ़ना रहेगा। इसमें क्या है, scope, importance, future prospect of horticulture, role of horticulture in national and state economy, classification, nutritive value, area and production, export and import of horticulture crops. इसमें बेसिकली आपको जो डाटा वगैरह है वो पढ़ना रहेगा। नेक्स्ट आपका जाता है horticulture zones in India, training and pruning, horticulture based cropping system, soil management, nutrient management, weed management, water management, important pest and disease of horticultural crops and their management, physiological disorder of horticultural crops, use of plant growth regulators, organic farming, dry farming, horticulture. इसके अलावा आपका प्रिसीजन फार्मिंग, ये आपको यहाँ पे बेसिकली पढ़नी रहेंगी इस वाले यूनिट में।
यूनिट टू की अगर बात की जाए तो यहाँ पे बेसिकली आपको कुछ क्रॉप की कल्टीवेशन पढ़नी रहेगी और उन क्रॉप में आपकी कौन कौन सी क्रॉप आती हैं, mango, banana, citrus, guava, papaya, लीची, pineapple, jackfruit, sapota, आंवला, बेर, pomegranate, jamun, custard apple, fig, bell apple, pear, peach, strawberry, walnut, almond, इन क्रॉप के बारे में पढ़ना रहेगा। ये सभी आपकी फ्रूट क्रॉप हैं। फिर आपका जाती है प्लांटेशन क्रॉप। प्लांटेशन क्रॉप में बेसिकली आपको coconut, areca nut, cashew nut, date palm, oil palm, cocoa, tea, coffee, palmyra palm जैसी क्रॉप को पढ़ना रहेगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्या आता है, यूनिट थर्ड। यूनिट थर्ड की अगर बात की जाए तो यहाँ पे बेसिकली आपको क्या पढ़ना रहेगा, तो यहाँ पे आपको बेसिकली जो है scope, future prospect, economic importance, export potential of vegetable crops. यहाँ पे बेसिकली आपको वेजिटेबल क्रॉप पढ़नी रहेंगी, उनकी जो कंप्लीट कल्टीवेशन होती है सीड सोइंग से लेकर के आपका हार्वेस्टिंग तक कंप्लीट कल्टीवेशन आपको पढ़नी रहेगी अच्छे से डिटेल में। कौन कौन सी क्रॉप कवर करनी रहेगी आपको basically tomato, brinjal, okra, chilli, इसके अलावा आपका जो है bell pepper, bitter gourd, bottle gourd, watermelon, musk melon, pumpkin, ridge gourd, amaranthus, spinach, garden pea, cow pea, beans, cabbage, cauliflower, potato, sweet potato, colocasia, carrot, radish, onion, spinach, palak, knol khol, sprouting broccoli, Brussels sprout, ये क्रॉप आपको पढ़नी रहेंगी वेजिटेबल्स में। फिर आपका नेक्स्ट क्या आ जाता है, स्पाइसेस एंड कॉन्डिमेंट्स की प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी, ये भी आपको यहाँ पे कवर अप करनी रहेगी। तो इसमें आपका जिंजर हो गया, turmeric, coriander, fenugreek, fennel, cumin, cardamom, black pepper, clove, nutmeg और सिनामोन, ये क्रॉप पढ़नी रहेगी आपको। ये complete crop exam oriented point के साथ काफ़ी अच्छे से मैंने कवर अप करी है अपने कोर्स में। तो अगर आप उन क्लासेस को फॉलो करते हो, मेरा आप सभी से वादा है कि पेपर में उसके बाहर से क्वेश्चन नहीं बनेगा, क्योंकि जो कंटेंट हमारे प्लेटफॉर्म से आपको डिलीवर किया जाता है वो कई सारी स्टैंडर्ड बुक से प्रिपेयर किया जाता है। तो क्वालिटी एजुकेशन देने का जो हमारा वादा है वो ऐसे ही आपके लिए हम हमेशा से क्वालिटी एजुकेशन देते आए हैं, तभी सिलेक्शन होते हैं, तभी बच्चे agriculture officer, assistant agriculture officer all over India में जो भी एग्जाम होते हैं वहाँ पे जॉब पाते हैं। तो इस एग्जाम के लिए भी हमारे प्लेटफॉर्म के द्वारा क्वालिटी एजुकेशन ही प्रोवाइड की जाएगी, कंप्लीट सिलेबस आपका अच्छे से कवर अप कराया जाएगा। नेक्स्ट आपका जाता है यूनिट फोर। इसमें बेसिकली आपको जो कमर्शियल फ्लोरिकल्चर होता है उसके बारे में पढ़ना रहेगा, जो फ्लावर क्रॉप होंगी वो पढ़नी रहेंगी। इसमें आपका रोज है, marigold, chrysanthemum, gladiolus, dahlia, tuberose, orchid, China aster, gerbera जैसी क्रॉप पढ़नी रहेंगी।
इसके अलावा आपका ऑर्नामेंटल प्लांट्स जैसे आपका annuals, biennials, herbaceous perennial, grasses and bulbs, ornamental shrub, climber tree, indoor plant, palm और cascade, cacti and succulent foliage plants, ये पढ़ने रहेंगे आपको। नेक्स्ट आपका feature and type of ornamental garden, landscape architect, avenue planting, bioaesthetic planning. Next आपका है flower arrangement, lawn, park, vertical garden, terrace farming, bottle garden. Next आपका है bonsai, protected cultivation of ornamental crops, ये आपको यहाँ पे कवर अप करना रहेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका क्या आता है, यूनिट फाइव। यूनिट फाइव में बेसिकली आपको क्या क्या कवर करना रहेगा इसको एक बार देख लेता हूँ। तो यहाँ पे बेसिकली आपको जो है पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी पढ़नी रहेगी, प्रोसेसिंग के बारे में पढ़ना रहेगा हॉर्टिकल्चर क्रॉप की, जैसे आपका maturity indices, harvesting, handling, grading, storage, packaging, transport of horticultural crops, pre cooling, sorry pre and post harvest factors affecting quality, factor responsible for quality deterioration of horticultural produce, physiological and biochemical changes, hardening and delaying ripening process, post harvest treatment of horticultural crops, post harvest treatment and pre cooling, pre storage treatment, vacuum packaging, cold storage, poly shrink packaging, method of preparation of various processed product. इसमें बेसिकली आपको जो है जूस हो गया, squashes, syrup, cordial, fermented beverages, jam, jelly, marmalade, candies, crystallise fruit, preserves, pickles, chutney, sauces, ketchup वगैरह के बारे में पढ़ना रहेगा। नेक्स्ट आपका है preservation by sugar, salt, chemical and vinegar, quality control of processed product, government policies on export and import of processed product या प्रोसेस्ड फ्रूट। नेक्स्ट आपका आ जाता है फूड लॉ। ये चीज़ें आपको इस वाले पोर्शन में कवर अप करनी रहेंगी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका जो पेपर टू है उसका सिलेबस देख लेते हैं। जो बच्चे हॉर्टिकल्चर वाले हैं उनको पेपर टू में क्या क्या पढ़ना रहेगा। तो यहाँ पे बेसिकली आपका जो पोर्शन ब्रीडिंग वाला है वो आ जाता है, sexual and asexual method of propagation, seed dormancy, nursery management of horticultural crops, nursery registration act, nutrient management and plant protection measures in nursery, media for propagation of plant in nursery beds, practising different type of cuttings. Basically यहाँ पे आपका प्लांट प्रोपोगेशन का पोर्शन है, नर्सरी का पोर्शन है और कुछ आपका यहाँ पे उड़ीसा स्पेशल भी अवेलेबल है। Layering, grafting and budding including आपका जो है ग्राफ्टिंग हो गया, top grafting, bridge grafting ETC, soil of India and Odisha, problematic soil and their management, soil micro organism and their importance, manure and fertilizer classification, their role in plant growth and development, micro and micronutrients, nutrient deficiency and toxicity, integrated nutrient management of horticultural crops, biofertilizer, nutrient use efficiency. तो ये आपको यूनिट फर्स्ट में पढ़ना रहेगा पेपर टू के। नेक्स्ट आके आता है आपका इसके बाद यूनिट सेकेंड पेपर टू की। इसमें बेसिकली आपका agro climatic zone of India and Odisha पढ़ना है आपको, agro ecology of horticulture crops, weather and climate, crop climate change and its effect on horticultural crops, climate resilience horticulture, crop resources of Odisha and India, sorry water resources of Odisha and India. Next आपका है water requirement of horticultural crops, critical stages of growth of irrigation. Next आपका है effect of moisture stress on plant growth, method of irrigation, जिसमें आपका surface, sub surface, overhead irrigation methods के बारे में आपको पढ़ना रहेगा। नेक्स्ट आपका जाता है their suitability, merits and limitation, fertigation, water holding capacity, field capacity, permanent wilting point, water budgeting, water management in protected cultivation. तो ये आपका यूनिट सेकंड में बेसिकली इन टॉपिक्स को आपको कवर अप करना रहेगा। फिर आपका आ जाता है यूनिट थर्ड, इसमें आपको जो प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी है वो पढ़नी रहेगी मेडिसिनल एंड एरोमेटिक क्रॉप्स की, जिसमें आपको basically withania, periwinkle, rauwolfia, isabgol, opium poppy, belladonna, cinnamon, lemon grass, rosemary, palmarosa, citronella grass, vetiver, lavender, geranium, patchouli, mint, ocimum जैसी क्रॉप पढ़नी रहेंगी। नेक्स्ट आपका है agro forestry and social forestry, agro forestry system, sub system and practices, agri silviculture, silvi pastoral, horti silviculture, horti silvi pastoral, shifting cultivation, home garden, alley cropping, intercropping, wind break, shelter belt, energy plantation, multipurpose tree species. ये चीज़ें आपको यहाँ पे इस वाले पोर्शन में कवर अप करनी रहेंगी। नेक्स्ट आपका आता है यूनिट फोर। इसमें बेसिकली आपका जो एक्सटेंशन एजुकेशन और इकोनॉमिक्स का पार्ट है वो कवर अप किया गया है। बेसिकली आपको entrepreneurship development in horticulture, transfer to of technology from lab to land, scope and importance of participatory rural appraisal जिसको प्रा कहते हैं। नेक्स्ट आपका है R R A, रैपिड रूरल अप्रेजल, ये पढ़ना रहेगा आपको। ये सभी टॉपिक आपके एक्सटेंशन एजुकेशन के हैं। नेक्स्ट आपका आ जाता है मेथड ऑफ कम्युनिकेशन, ये भी टॉपिक आपका एक्सटेंशन का है। आईसीटी इन एक्सटेंशन एजुकेशन। फिर आपका शुरू हो जाता है यहाँ से एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स का पोर्शन। इसमें बेसिकली आपको demand and supply, cost of cultivation of horticultural crops, preparation of project of horticultural crops, marketing of horticultural crops, marketing process, need for marketing, role of marketing, marketing functions, classification of market, constraints, marketing of horticultural produce वगैरह पढ़ना रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्या आता है आपका यूनिट फाइव। इसमें आपका जो पेस्ट और डिजीज मैनेजमेंट है और जो सीड टेक्नोलॉजी है उसके बारे में स्टडी करनी रहेगी। Pest and disease of horticultural crops, integrated pest management. इसमें आपका नेक्स्ट है physical disorders, physiological disorders of horticultural crops, their management, beneficiary insect and micro organism, biodiversity and its conservation, watershed management, wasteland reclamation, natural disaster and mitigation strategies, seed quality, seed quality, seed germination, seed purity, seed dormancy, seed certification, seed production of horticultural crops. ये आपको यहाँ पे इसमें कवर अप करना रहेगा। फिर आपका आता है नेक्स्ट एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का सिलेबस। तो एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का जो सिलेबस है ये काफ़ी लंबा दिया हुआ है, इसको मैं पढ़ूंगा नहीं, केवल आपको दिखा दे रहा हूँ। बाकी मैं आपसे फिर से बता दूं, जो बच्चे एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग वाले हैं उनको भी हमारे कोर्स में कंप्लीट क्लासेस, कंप्लीट ई बुक वगैरह, नोट्स वगैरह दिए जाएंगे, मॉक टेस्ट भी रहेंगे। तो अगर आप एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के हैं तो भी आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। बीएससी एजी वाले, बीएससी हॉर्टिकल्चर वाले, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स, तीनों के लिए हमारा OPSC ASCO का बैच अवेलेबल है, जा करके आप बाई कर सकते हैं, जिससे आपकी तैयारी अच्छे से हो सके। मॉक टेस्ट वगैरह भी अवेलेबल है, उनको आप चेक कर सकते हैं। ये सिलेबस आपका पेपर वन का चल रहा है एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का। इसमें पहला है watershed hydro hydrology and fluid mechanics, ये टॉपिक यहाँ पे आपको पढ़ने रहेंगे, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट आपका आता है unit second irrigation and drainage engineering, यहाँ पे आपको ये टॉपिक पढ़ने रहेंगे, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट आपका आ जाता है unit third soil and water conservation engineering, topic के नाम यहाँ पे दिए हुए हैं, इनका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यूनिट फोर की अगर बात की जाए तो इसमें आपको ground water wells, pumps and artificial recharge, इसके अंतर्गत आपको ये टॉपिक पढ़ने रहेंगे, इनका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या आपको इसकी पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगी। एग्रीकल्चर जीके ऐप पर भी आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। यूनिट फाइव में आपको watershed planning and management पढ़ना रहेगा, यहाँ पे टॉपिक की लिस्ट दी हुई है, इनको आप देख सकते हैं।
नेक्स्ट है पेपर टू। पेपर टू में फर्स्ट जो आपका पोर्शन है वो है farm machinery and equipments. Next आपका है farm machinery and equipment second, इसमें आपको ये पढ़ना रहेगा। नेक्स्ट आपका आ जाता है यूनिट थर्ड में renewable energy resources and applications. Next आपका है यूनिट फोर में पोस्ट हार्वेस्ट इंजीनियरिंग, इसमें आपको ये टॉपिक पढ़ने रहेंगे। नेक्स्ट आपका है अभी जो है यूनिट जो फोर है वही चल रही है, इसको आप देख सकते हैं, टॉपिक काफ़ी ज़्यादा है इसमें यूनिट फोर में, ये सब पढ़ने रहेंगे आपको। नेक्स्ट आपका आता है यूनिट फाइव, इसमें आपको protected cultivation, sprinkler and micro irrigation system वगैरह के बारे में अच्छे से पढ़ना रहेगा। तो ये आपका यहाँ पे कंप्लीट सिलेबस हो जाता है OPSC ASCO का। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, मुझे कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा एग्रीकल्चर एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए, एग्रीकल्चर जॉब की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।